गुढ़ा अपनी जमानत नहीं बचा पाएगा, ये मुझे और मुझे पूरे कार्यकर्ताओं को विश्वास है, छत्तीस कौम को विश्वास है। हर आदमी का एक वक्त आता है और उसका वक्त जा चुका है। और मेरा और मेरे कार्यकर्ताओं का मकसद है रैली को सफल करना। हम रैली को सफल बनाने में उनका पूरा सहयोग करेंगे। वो जनता समझ चुकी है, अब वो ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है। इसके राजनीतिक मायने आप नहीं लगाएं। एक टारगेट जो वहाँ व्याप्त राजनीतिक लोग हैं, प्रशासनिक लोग हैं, उनका जवाब देने के लिए ये रैली झुंझुनू जिले में की जा रही है।
उदयपुरवाटी की युवा दिलों की धड़कन बने हुए इस समय हमारे साथ संदीप जी सैनी हैं, उनसे खास मुलाकात करते हैं क्योंकि पिछले काफ़ी दिनों से ये लगातार उदयपुरवाटी में चर्चाओं में रहे हैं। एक इनका वीडियो जो ज़बरदस्त वायरल हुआ था, उसके बाद प्रदेश भर में इनकी एक अलग सी पहचान बनी है। नमस्कार सर, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
आपके चैनल को और आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद। सब सर्वप्रथम मैं रंगों का त्यौहार जो होली आ रहा है, धुलंडी आ रही है, उसकी पूरे राजस्थान प्रदेश के सभी राजस्थान वासियों को शुभकामनाएं देता हूं और इस भाईचारे के पर्व पर पुनः सबको हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं।
पाँच तारीख को सैनी महारैली का आयोजन किया जा रहा है झुंझुनू जिले में। पहले जयपुर में भी हमने सैनी समाज की जिस तरीके से रैलियां देखी थी, जिस तरीके से विधानसभा घेराव देखा था, अब सैनी समाज क्या करने जा रहा है ऐसा?
देखो, ऐसा है कि जो समाज है सैनी समाज, वो काफ़ी पिछड़ा हुआ समाज है। राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हमारे समाज की भी हैं। इसमें पहले भी हमने पूरे राजस्थान प्रदेश से माली सैनी, मौर्य, कुशवाहा समाज ने जयपुर में विधानसभा घेराव किया, विद्याधर नगर में रैली की। ये दूसरी कार्यक्रम है जो झुंझुनू ज़िले में होने जा रहा है। इसके राजनीतिक मायने आप नहीं लगाएं। ये समाज में व्याप्त जो हमारे लोगों को, कर्मचारियों को जो परेशान किया जाता है, अधिकारियों को जो परेशान किया जाता है, युवाओं को पीड़ित किया जाता है, एक टारगेट जो वहाँ व्याप्त राजनीतिक लोग हैं, प्रशासनिक लोग हैं, वो एक टारगेट जो समाज के लोगों को करते हैं, उनका जवाब देने के लिए ये रैली झुंझुनू ज़िले में की जा रही है, ताकि मेरा समाज का कर्मचारी सुरक्षित रहे, अधिकारी सुरक्षित रहे, मेरे समाज का युवा सुरक्षित रहे। मोटरसाइकिलों के चालान किए जाते हैं तो उदयपुरवाटी विधानसभाओं में पिछले चार पाँच महीने से मैं देख रहा हूँ कि टारगेट, प्रशासन टारगेट करता है, उनकी मोटरसाइकिलों के चालान करता है, गाड़ियों के चालान करता है, अधिकारियों को खुलेआम धमकियां दी जाती हैं कि या तो तू समाज की पैरवी करनी छोड़ दे, नहीं तेरा ट्रांसफ़र करा देंगे। मैं आपके चैनल के माध्यम से उस राजने-, उन राजनेताओं को भी कहना चाहता हूं कि ये झूठे बोल बोलना बंद कर दो, जो शुरू आप लोगों ने कर रखे हैं इनको कतई बंद कर दो। अब सैनी समाज वो सैनी समाज नहीं है, अब यहाँ का युवा भी जग चुका है, यहाँ का बुजुर्ग भी जग चुका है और ज़्यादा दू-, दिन दूर नहीं है जब आपको इसका एक निश्चित ही मैं मेरी पूरी टीम की तरफ से आश्वस्त करता हूँ उन अधिकारियों को, उन कर्मचारियों को, उन युवा साथियों को कि आपको कहीं घबराने की जरूरत नहीं है। जल्दी ही वो समय आ रहा है जिसमें इन राजनेताओं को और इन प्रशासनिक अधिकारियों को एक मुंह तोड़ जवाब रा-, उदयपुरवाटी के छत्तीस कौम देगी।
आपके, आप बात कर रहे हो समाज की, आपके समाज में महात्मा ज्योतिबा फुले जैसे महान व्यक्ति हुए हैं, माता सावित्रीबाई जैसी शिक्षक हुई है, आज आपके समाज को दबाया क्यों जा रहा है, ऐसा क्यों लगता है आपको?
देखो, ऐसा है, यदि आप इतिहास की बात करते हो तो चंद्रगुप्त मौर्य से लेके समुद्रगुप्त मौर्य तक, इस जब हिंदुस्तान को सोने की चिड़िया कहा जाता था तब अफगानिस्तान से लेके हिंदुस्तान ही नहीं लंका तक सैनी मौर्य कुशवाहों का राज था, जिन्होंने एक हज़ार साल इस सोने की चिड़िया कहे जाने वाले हिंदुस्तान पे राज किया था। तो हम उनके वंशज हैं और मैं मेरे विरोधियों को कह देना चाहता हूं कि हमने हिंदुस्तान पे जब सोने की चिड़िया थी तब एक हज़ार साल तक राज किया था और वो राज अब दोबारा आने वाला है। वो दिन दूर नहीं है कि हम ही लोगों का राज होगा।
उदयपुरवाटी में आप लोग जिस तरीके से महारैली को लेकर जिस तरीके से मीटिंगों का भी आयोजन कर रहे हैं, पोस्टर भी विमोचन कर रहे हैं, पीले चावल भी बांटे जा रहे हैं, कितनी, अ, संख्या आने की संभावनाएं हैं?
देखो, इस कार्यक्रम को लेके मैंने भी कल चार बजे शिव मंदिर बांडा पे पूरे झुंझुनू जिले के युवाओं की, मेरे पिता तुल्य बुजुर्गों की और समस्त कार्यकर्ताओं की मीटिंग रखी है कि आगामी रणनीति अपने को बना के इस कार्यक्रम को सफल करना है। और मैं आश्वस्त करता हूं आप सब लोगों को कि ये कार्यक्रम बहुत ही अच्छा कार्यक्रम होगा।
उदयपुरवाटी में जिस तरीके की लगातार बयानबाजी हो रही है, आपने जिस तरीके का दावा किया और मंत्री राजेंद्र सिंह गुढ़ा ने भी आपके बारे में कुछ कहा, वो सबके सामने है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखो, ऐसा है कि उसके उल्टे बयानबाजी, वो जनता समझ चुकी है, अब वो ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला है, वो पूरी तरह से बौखला गया है। और मैं मेरे उदयपुरवाटी ही नहीं, झुंझुनू जिले अपितु पूरे राजस्थान के 36 कौम के लोगों से निवेदन करूंगा कि अब ये आगाज हो चुका है और रण की तैयारी है। इस बार राजेंद्र गुढ़ा अपनी जमानत नहीं बचा पाएगा, ये मुझे और मुझे पूरे कार्यकर्ताओं को विश्वास है, 36 कौम को विश्वास है, क्योंकि हर आदमी का एक वक्त आता है और उसका वक्त जा चुका है।
सैनी समाज की महारैली को लेकर ये लोग तैयारियां कर रहे हैं। देखने वाली बात तो यह होगी कि चुनाव में ये नेता एक मंच पर आते हैं या नहीं और इसका समाज को कितना फ़ायदा मिलेगा, ये तो देखने वाली बात रहेगी। लेकिन समाज की जिस तरीके से आज व्याप्त बुराइयां हैं उनको दूर करने के साथ-साथ समाज की 11 सूत्रीय मांगों को लेकर ये लोग एक बार फिर झुंझुनू में एकत्रित होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं।